Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो हल्दी और अदरक में बहुत सारे गुण मौजूद होते हैं जो हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हैं और मैं इसके जो फ़ायदे हैं बीच-बीच में बताऊंगी वीडियो में आगे चलकर। और अभी मैं सर्दियों का मौसम है, चल रहा है, तो मार्केट में कच्ची हल्दी मिल रहा है, तो जिसका हम लोग आज हलवा बनाना सीखेंगे। 250 ग्राम हल्दी है, 100 ग्राम अदरक और 300 ग्राम गुड़। ये लाल वाले गुड़ है। और हल्दी और अदरक को मैंने छील लिया है और साफ़ कर लिया है। और यहाँ पे मैंने कुछ गटे हुए ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें काजू है, बादाम है, खजूर है, नारियल और किशमिश है। आप यहाँ पे छुहारे मखाने भी ले सकते हैं। और देखिए मैंने अदरक और हल्दी को काट लिया है और अब इसे ग्राइंडर जार में डालकर बारीक पीस लेंगे। तो कढ़ाई को मैंने चढ़ा दिया है और अब इसमें मैंने दो चम्मच, बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है और यहीं पे मैं दो बड़े चम्मच घी डालूंगी। तो सरसों का तेल गर्म होता है और हल्दी के साथ ही इसका जो फ्लेवर है ना बहुत अच्छा आता है। तो आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं हल्दी के हलवा को। तो ये देखिए तेल और घी जो है सो गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैं पहले डाल रही हूँ जीरा और इसे थोड़ा सा भून जाने देंगे ताकि इसका फ्लेवर अच्छा हो जाए। और ये जो हम लोगों ने हल्दी और अदरक को पीसा था इसे डालकर भून लेंगे। अच्छे तरीके से इसे भूनना है क्योंकि हल्दी और अदरक को का भूनना जो है सो बहुत ज़रूरी है, तभी हल्दी का हलवा जो है सो अच्छा बनेगा, नहीं तो ये कड़वा लगेगा। तो फ्रेंड्स, हल्दी और अदरक में एंटीबायोटिक गुण होते हैं जो हमें कोल्ड और कफ से बचाता है और इन्फेक्शन से भी बचाता है। अदरक में ऐसे गुण होते हैं जो आर्थराइटिस में भी फ़ायदा पहुंचाता है, हमारे बॉडी में कहीं भी सूजन हो तो उसमें भी फ़ायदा पहुंचाता है। तो फ्रेंड्स देखिए लगभग हल्दी जो है सो तकरीबन भून चुका है। यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दिया है और थोड़ी देर के लिए इसे हल्दी के साथ भूनेंगे ताकि इसका फ्लेवर जो है सो अच्छा हो जाए, ड्राई फ्रूट्स भुन जाएं। और जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं कि दूध के साथ हल्दी लेने से हमारे बॉडी में जो दर्द होता है उसमें आराम मिलता है, सर्दी में आराम मिलता है। तो ये देखिए हल्दी भुन चुका है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है गुड़ और जो ग्राइंडर जार में लगा था थोड़ा बहुत उसमें पानी डालकर मैंने इसे डाल दिया है। तो पानी यहाँ पे बहुत अच्छे से डालना है, कम से कम हाफ लीटर के करीब में पानी यहाँ पे डालेंगे। हल्दी को पकाना बहुत ही ज़रूरी है, भूनना और इसे पकाना बहुत ही ज़रूरी है, तभी हल्दी का हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा और ये कड़वा नहीं लगेगा।
तो इसे खाने से इस जो बॉडी में जो ब्लड होता है उसमें कोई भी गंदगी होती है तो हल्दी का हलवा खाने से वो फ़िल्टर हो जाता है। तो ये देखिए, ये इसमें उबाल आने लगा है हल्दी के हलवा में और लेकिन अभी इसे और पकाएंगे, इसका कलर और चेंज होगा। तो बिहार साइड में तो जब भी किसी का डिलीवरी होता है, बच्चे होते हैं तो उन्हें ये खिलाया जाता है, जिससे क्या होता है कि जितनी भी गंदगी होती है वो बाहर निकल जाती हैं और जो बच्चे की माँ होती हैं वो बहुत ही सेहतमंद हो जाती हैं। तो ये देखिए हल्दी का हलवा बनकर रेडी हो चुका है और इसे मैं थोड़े से ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर दे रही हूँ। तो आप सब इसे ट्राई करें।